हलो दोस्तों नमस्कार वेलकम टू योर नियू डारेक्सन यूट्यूब चैनल आज के सुभा के इस वीडियो में विभिन समाचार पत्रों में सिच्छा और रूजगार जिगत की हर एक एहम ख़बर हम आपके लिए खोज कर लाए हैं और उसी करम में सबसे पहले जो अपडे होंगे हमने पहले भी पिछले भी कई वीडियो में आपको जानका ही दिये कि पिछले बहुत सारे ऐसे चात्र हैं जुनके बहुत अधिक अंक थे अब हो सकता है कि वो फेल भी हो सकते हैं क्योंकि इसी कारण से मामला हाई कोड गया था और इसी कारण से PNP ने इन डेटा को पुरा रीचे करवाया है और संसोधित प्रणाम को जारी करने का फैसला लिया है उत्तर प्रदेश परिछन यामक प्राधिकारी यानि कि PNP सचिव ने पूरु में घोसित एड़िट जूनियर हाई स्कूल 2021 के सिच्छक बरती परिछक के परणाम को जो रद्द करने का प्र लेकिन जानकारी लगातार यही देखने को मिल रही है कि 17 अगस्त को सुनवाई है उससे पहले संसोधित जो परिछा फल है वो जारी करने की तैयारी हो चुकी है लेकिन दो दिन बीच में अवकास हो गया है आज रवीवार का कल यहाँ पर 15 अगस्त का दो दिन का रवीवार और इसी कारण से सासन से अनुमती मिलने में लगातार देरी हो रही है और परणाम विलंबित होता जा रहा है नेकिन जानकारी है कि देव मंगरवार देर साम तक जो आधिकारिक परणाम है वो आप आधिकारिक वेबसाइट पर देख पाएंगे लेकिन दोस्तों, ये लगातार साथन के निर्देश के बाद जब ये करवाही की गई थी तो यहाँ पर लगातार पुष्टी हुई कि बहुत सारे छात्र ऐसे थे जिनके अंक कम हैं उनके बढ़ाए गें, बहुत सारे छात्र ऐसे जिनको अधिक अंक दे दिये गए थे इसके बाद सासन के निर्देश पर PNP सचिव अनिल भुशन चत्रवेदी ने आंतरिक बुल्यांकन करने की समयती बनाई और परिच्छापल का पुनर परिच्छन करवाया और अब 3730 परिच्छापल पूरी तरह से तयार हो जुकाए जो की देर मंगलवार को यहां पर जारी ह तो बड़ी अपडेट है अगर आपको भी इस परिणाम का इंतजार है तो आपको बस कुछ दिन और उपर आपना परिणाम देख पाएंगे उसकी जानकारी भी हम अलग से आपको देंगे इससे वीडियो को like share और चैनल को अभी तक आपने subscribe नहींचिया तो कर लिजिए और यहां से लाखो लाख बीएट के जो छात हैं उनका भविश से टिका हुआ है। अभी जानकरी थी पिछली बार जो लिस्ट आई थी computer generated वहाँ पर था कि 17-8 को इसकी सुनवाई होगी। यहां पर जानकरी देखने को मिल रही है कि 24-8-2022 को अब यहां पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। दोस्तो जब तक 24 तारीक की फाइनल लिस्ट नहीं आ जाती तब तक यह तारीके कन्फरम नहीं हो पाती है। तो सतरदरीके लिस्ट आई तो वहाँ पर इसे मामले को आगे भला दिया गया अनुकि अब 24-8-2022 को यह मामला सुना जाएगा। उत्तर परदियस नमस्त बिविन राज चाहे हो राजस्थानों बहुत सारे राजे हैं जो सुप्रीम कोट के फैसले का जो है इंतजार कर रहे हैं पराथमिक सिछक बरती में बीयड की वैलेडिटी को लेकर तो यह बहुत ही अपडेट थोड़ा सा वो है कि एक सब्ता डेट सिंग के माद्यम से निकाली गई थी लेकिन वो यातरा सुरू होती उससे पहले ही पुलिस कर्वियों ने गरहतार किया था और देर दोपेर उसके बाद छोड़ दिया और तिरंगा यातरा पूरी तरह से रद्ध हो गई लेकिन फिर से एक जानकरी देखने को मिली है कि कल द प्रदेश में सिच्छक भरती के अलावा किसी अन्य भरती के लिए आप आवाज अब नहीं उठा सकते हैं। और बहुत सारे चातर ऐसे हैं चाये वो रजत सिंग हों यान जो चातर हों उन्होंने भी जानकरी दिये कि PNP तयारी कर चुका है UPTED 2022 नोटिफिकेशन जारी करनेगा। प्रणाम आएगा तो दोस्तो इसी सब्ताप UPTED 2022 का नोटिफिकेशन भी देख पाएंगे जिसमें लाखो लाख एक बार फिर से बेरोजगार अपनी प्रात्मिक सिच्छक भरती के लिए उच्छे प्रात्मिक सिच्छक भरती के लिए दोनों के लिए UPTED 2022 का उनलाइन आव इस पस्ट जानकरी यहां पर अधिकारियों के मादियन से देखने को पहले भी मिल चुकी है छात्रों ने अंदर टक वारता की है वहां से जानकरी देखने को मिली थी पहले भी हमने आपको इस बारे में सूचना तो दी थी तो जैसे इसका नोटिफिकेशन आएगा हम आपक किसी भी समय जारी हो जाएगा लेकिन पंदरा अगस्त के बाद ही नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा क्योंकि पंदरा अगस्त के अगले दिन एडिट जुनियर का प्रणाम और उसके बाद नोटिफिकेशन यूपी टेट 2022 का फिर आगे के प्रक्रिया सुरू होगी अब बात कर लेते हैं 12,460 सिच्छक भरती पर यहां 12,460 सिच्छक भरती पर शातरों को इंतजार है क्योंकि 22 अगस्त 2022 को यहां पर सुनवाई होनी शातरों को भी इंतजार होगा कॉद लिष्ट का तो हम आपको बता दें कि अभी आज रभी बार है कल 15 अगस्त है तो यहां पर 17 या 18 तारिख में जो आपकी कौद लिष्ट है वो आदिकारिक वेबसाइट पर आ जाएगी हम उसकी जानकरी आपको देंगे कि किस नंबर पर किस तीरियल नंबर पर 12,460 सिच्छक भरती की सुनवाई होगी और जानकरी यह भी देखने को मिल रही है कि अभी लगतार छु प्रियास किया जाए उन तक अपनी बातों को रखा जाए ताकि मामला जो है वो ताजा रहे कि 22 अगस्त को सुनवाई है सरकारी अधिवक्ताओं को पहुंचना है प्रपोजल के माध्यम से या अपने वाक के माध्यम से कैसे भी वहाँ पर चीजों को रखना है ताकि भारती सुरू हो सके हाई कोर्ट से तो उसको लेकर अधिकारियों से 16 उ 17 अगस्त को यहां पर अभ्यार्थी मिल सकते हैं ऐसी जांगरी आज देखने को मिलीए तो मिलने के बाद अधिकर जो भी अपडेट आएगी वो भी हम आप सभी के साथ शेयर कर देंगे आप तक उस अपडे